बच्चों, आशा है आप लोग सब अपने घरों में स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। आइए चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं आज से कक्षा ग्यारहवीं के बीएसटी के फर्स्ट चैप्टर, जो कि है चैप्टर वन, व्यवसाय प्रकृति एवं उद्देश्य, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं business nature and purpose. अब इस चैप्टर को या इस व्यवसाय के कॉन्सेप्ट को जानने से पहले आइए अब हम देखते हैं कि इसकी पहले हिस्ट्री क्या है या इसका इतिहास क्या है, कि व्यवसाय का जन्म कहाँ से हुआ। देखिए बच्चों, व्यवसाय को हम वाणिज्य के नाम से भी जानते हैं, जिसे इंग्लिश में हम कॉमर्स कहते हैं। व्यवसाय किस तरीके से होता था या लोग वस्तुओं को किस तरीके से खरीदते थे? यदि किसी व्यक्ति को किसी वस्तु की आवश्यकता है तो वो क्या करेगा, दूसरे व्यक्ति से वह वस्तु लेगा, लेकिन उसके बदले में क्या करेगा, उस दूसरे व्यक्ति को क्या करेगा, बदले में दूसरी वस्तु प्रदान करेगा। तो इस तरीके से पहले लेन देन होता था या वस्तुओं को एक्सचेंज या उनका बदलाव किया जाता था, और इस तरीके से वाणिज्य हम कहते हैं, वाणिज्य की शुरुआत थी। लेकिन फिर धीरे-धीरे क्या हुआ, समस्या कहाँ आई? मान लीजिए दो किसान एक साथ किसी दो वस्तुओं को क्या करना चाहते हैं, एक्सचेंज करना चाहते हैं या बदलाव करना चाहते हैं। एक किसान जो कि क्या कर रहा है, एक गेहूं का उत्पादन कर रहा है, और एक किसान जो कि क्या करता है, चावल का उत्पादन कर रहा है। अब इन दोनों के बीच में चावल और गेहूं का लेन देन हो सकता है, लेकिन मान लीजिए अगर इसमें से एक किसान को चावल नहीं बल्कि उसकी जगह कॉटन यानी कपास की आवश्यकता है, तो क्या ये लेन देन संभव है? नहीं। तो इस स्थिति में समस्याएं उत्पन्न होने लगी। तब वहाँ पे क्या हुआ, पुराने ज़माने में कुछ राजाओं ने सिक्कों का आविष्कार किया। ये सिक्के किसके होते थे? धातु के। अब इन सिक्कों के आविष्कार के बाद पेपर करेंसी यानी जो पेपर में करेंसी अब हम रेगुलर लाइफ में यूज़ करते हैं, वो करेंसी धीरे-धीरे सामने आई और इस तरीके से वाणिज्य, कॉमर्स या फिर व्यापार सामने आया। और उस स्थिति में क्या हुआ, धीरे-धीरे बैंक जो है सामने आया, बैंकों का काम सामने आया। उस समय जो बैंक थे यानी जो बैंकिंग व्यवसाय से संबंधित जो कार्य होते थे वो होते थे कि ऋण देना, हुंडियाँ देना या निक्षेप स्वीकार करना, इस तरीके के कार्य जो करते थे वो बैंक करते थे। और धीरे-धीरे बहुत सारी चीज़ें सामने आई। फिर जैसे-जैसे युग बदला, समय बदला, बीमा कंपनियां सामने आई। उसके अलावा भी बहुत से ऐसे व्यापार हैं जो हम आज के डे टू डे लाइफ में या रोज़मर्रा के जीवन में हम जिसको व्यापार के रूप में देखते हैं।
आइए, ये तो थी एक हिस्ट्री जो व्यवसाय कहाँ से शुरू हुआ, व्यवसाय का उद्गम कैसे हुआ हमने जाना। अब व्यवसाय होता क्या है हम इसको देखते हैं। व्यवसाय के अगर इंट्रोडक्शन से समझें तो जैसे कि एक यहाँ पे आ, आपको वाक्य दिख रहा है स्क्रीन पर, वाक्य कहता है अर्थस्य पुरुषो दास, मतलब पुरुष जो होता है अर्थ का दास होता है। हम पुरुष से तात्पर्य मानव प्रजाति से है, ठीक है, किसी जेंडर या लिंग से नहीं है। तो सामान्य अगर हम जीवन में देखें, अगर हमें अपने सामान्य जीवन को जीना है तो उसके लिए किसकी आवश्यकता होती है? धन की आवश्यकता होती है। आप देखेंगे कि आप घर से बाहर थोड़ी देर के लिए भी निकल रहे हैं, आपको उसके लिए किस चीज़ की आवश्यकता होती है? धन की आवश्यकता होती है, क्योंकि बिना धन के आप इस जीवन में सरवाइव नहीं कर सकते, मतलब आप इस जीवन में अपना निर्वहन नहीं कर सकते। आपको छोटी सी चीज़ भी लेनी है तो उसके लिए क्या चाहिए? आपको धन चाहिए, आपको शक्कर चाहिए या आपको चावल चाहिए या आपको गेहूं लेना है, तो अब आपको क्या करना पड़ेगा? या पहले उस समय क्या था, पहले हिस्ट्री में जैसे मैंने बताया कि वस्तुओं का लेन देन होता था, लेकिन कॉइन्स और पेपर जो करेंसी था, यानी सिक्कों और पेपर करेंसी के आविष्कार के बाद जब धन की बात आती है तो धन की आवश्यकता होती है वस्तु को क्रय करने में, ठीक है। तब अगर हम समझें तो ये वाक्य जो है अपने आप को सिद्ध करता है कि अर्थस्य पुरुषो दास, मतलब पुरुष अर्थ का दास है। मानव को अपनी प्रत्येक बेसिक नीड्स को भी, मतलब जो बेसिक नीड्स आप जानते हैं, मकान, भोजन, वस्त्र, ये सब क्या है, बेसिक नीड्स हैं। तो इन बेसिक नीड्स को भी फुलफिल करने के लिए या पूरा करने के लिए क्या करना पड़ता है, अर्थ को अरेंज करना पड़ता है, या अर्थ को कहीं से, अर्थ यानी धन, धन को कहीं ना कहीं से प्राप्त करना पड़ता है। उसके लिए वह क्या करता है, विभिन्न प्रकार के कार्य करता है। तो कुछ जो कार्य होते हैं वो व्यवसाय कहलाते हैं। अब हम व्यवसाय के अर्थ की ओर चलते हैं कि व्यवसाय का अर्थ क्या है। बच्चों, अगर हम व्यवसाय के अर्थ को समझें तो हम छोटे से उदाहरण से समझ सकते हैं कि आप अपने गली मोहल्लों में या कॉर्नर्स पे जो छोटी-छोटी दुकानें देखते हैं, किराने की दुकान देखते हैं, मिठाई की दुकान देखते हैं, कपड़े की दुकान देखते हैं, ये सारे व्यवसायी हैं, ठीक है। ये क्या करते हैं, ये कहीं से स्टॉक में बहुत सारा जो प्रोडक्ट है या जो बहुत सारी वस्तु है जिसको वो विक्रय करना चाहते हैं वो खरीद कर लाते हैं, मतलब एक तरीके से वो भी क्रय करते हैं और उसके बाद वो फुटकर रूप से आपको वह विक्रय करते हैं। तो ये एक प्रकार का व्यवसाय आपने देखा। तो ये छोटे लेवल पे आपने देखा कि इस तरीके के व्यवसाय किए जाते हैं। इसके अलावा अगर आप देखें तो केवल यही व्यवसाय नहीं है, व्यवसाय का जो एरिया है हम कह सकते हैं, या जो उसका क्षेत्र है वो बहुत विस्तृत है। अगर आप आज के क्षेत्र में देखें तो इन छोटे-छोटे फुटकर चिल्लर विक्रेताओं की अपेक्षा भी आप देखेंगे इंश्योरेंस कंपनी, सर्विस सेक्टर्स, इसके अलावा इंटरनेशनल हम जो बिज़नेस करते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट, इंटरनेशनल बिज़नेस में हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट की बात कर रही हूँ, जिसे हम आयात और निर्यात कहते हैं हिंदी में, ये सारे भी व्यवसाय के अंतर्गत ही आते हैं। उसमें एक पार्ट आता है कि मानवीय क्रियाएं क्या हैं। अब जो मानवीय क्रियाएं होती हैं उसमें वे सभी क्रियाएं आती हैं जो कि उस मानव को संतुष्ट करती हैं कि जो उसकी नीड है या जो उसका, उसकी जो चाह है जिसको वो पाना चाहता है वो उसको पूरा कर सके। अब ये बच्चों मानवीय जो क्रियाएं होती हैं वो होती हैं दो प्रकार की, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। पहली मानवीय क्रिया क्या है? पहली है आर्थिक क्रियाएं और दूसरी मानवीय क्रिया क्या है? अनार्थिक क्रियाएं। अगर हम आर्थिक क्रियाओं को लेकर बात करें तो आर्थिक क्रियाएं, जैसे कि शब्द से स्पष्ट है कि आर्थिक क्रियाएं वे क्रियाएं होंगी जिनमें कि धन इन्वॉल्व होगा या जिसमें हम धन की बात करते हैं, ठीक है। और अनार्थिक क्रियाएं वे क्रियाएं होंगी जिनमें हम धन की बात नहीं इंक्लूड करते हैं। जैसे उदाहरण से अगर हम आर्थिक क्रियाओं को समझें, ठीक है, तो आर्थिक क्रियाएं वो क्रियाएं होंगी जिससे हम धनार्जन करना चाहते हैं, धन को कमाना चाहते हैं। इनमें बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड हो सकती हैं, जैसे वस्तुओं का क्रय विक्रय करना, ठीक है। इसके अलावा भी सर्विस प्रोवाइड करना, जैसे आप देखते हैं कि बीमा कंपनियां सर्विस प्रोवाइड करती, इसके अलावा भी आप ऐसे बहुत सारे सर्विसेज जानते हैं, जैसे कि आजकल आपके दैनिक जीवन में आप देखते हैं कि आप अगर घर पे भोजन नहीं बनाना चाहते हैं, बाहर से मंगवाना चाहते हैं, तो वह भी एक प्रकार की सर्विस है। जो व्यक्ति आपको आकर के आपके घर तक होटल का भोजन पहुंचा दे रहा है या रेस्टोरेंट से आपके मनपसंद भोजन को आपके घर तक लाके पहुंचा रहा है, तो वह भी आपको एक प्रकार की सर्विस या सेवा प्रदान कर रहा है। तो ये सारी जो क्रियाएं होती हैं वो आर्थिक क्रियाओं के अंतर्गत आती हैं। इसके बाद अगर हम अनार्थिक क्रियाओं की बात करें तो अनार्थिक क्रियाएं वे सभी क्रियाएं होती हैं जिसमें कि आर्थिक या धन प्राप्ति जैसे उद्देश्य नहीं होते। जैसे कि अब देश, देश सेवा करना, देश प्रेम करना। इसके अलावा भी अगर आप देखें कि हम अगर मंडली में हैं, जैसे कि आप देखते हैं आपके दैनिक जीवन में आपकी मम्मियाँ क्या करती हैं नवरात्र में या ऐसे किसी पूजा पाठ में भजन कीर्तन करती हैं, तो ये भी एक प्रकार की अनार्थिक क्रिया के अंतर्गत ही आता है, ठीक है।
अब हमने क्या समझा, मानवीय क्रियाओं को समझ लिया कि इसमें आर्थिक और अनार्थिक क्रियाएं दो प्रकार की होती हैं। आइए अब हम देखते हैं कि ये जो क्रियाएं हैं वो क्रियाओं का आर्थिक या अनार्थिक श्रेणी में रखने का आधार क्या है। What are the basis for the classification of economical and non economical activities. अब इसमें जो हम पहला बेसिस देख रहे हैं या पहला आधार आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, पहला आधार कहता है कि क्रिया का प्रयोजन अथवा उद्देश्य यानी ऑब्जेक्ट ऑफ द एक्टिविटी. देखिए बच्चों, जो भी क्रिया होती है वह विभिन्न उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए की जाती है, ठीक है। अब इसमें हम उदाहरण ले सकते हैं कि मान लीजिए अगर आप कोई गेम खेलते हैं, ठीक है, आप बचपन में कोई गेम खेल रहे हैं या आप बड़े होने पर भी कोई गेम केवल अपने एंटरटेनमेंट के लिए खेल रहे हैं, तो वो किसकी श्रेणी में आएगी? अनार्थिक। लेकिन यही चीज़ को अगर आप अपने करियर वाइज डेवलप कर लेते हैं कि नहीं, मैं अपने भविष्य में यही कार्य करूँगा, ये गेम खेलूँगा, इससे ही अपना धनार्जन करूँगा, तो ये किस में आ जाएगी? ये आ जाएगी आर्थिक क्रियाओं के अंतर्गत। मतलब ये हुआ कि हर एक्टिविटी का उद्देश्य या हर क्रिया का उद्देश्य क्या होता है या उसका प्रयोजन क्या होता है, अलग-अलग होता है। हम दूसरे आधार पर आते हैं। दूसरा आधार कहता है कि क्रिया का धन से प्रत्यक्ष संबंध होता है, direct relation of activity with wealth wealth. देखिए अब इसको एक अच्छे से उदाहरण से समझ सकते हैं, ठीक है। आप अपने घर में अपने घर के मेंबरों की सेवा करते हैं, आपके घर में कोई बुज़ुर्ग बीमार हैं और आप एज ए नर्स उसके घर में सेवा कर रहे हैं, तो ये क्या हुआ, आप क्या उनसे कोई धन ले रहे हैं? नहीं, बल्कि आप अपनी सेवा भावना से अनार्थिक रूप से उनकी सेवा कर रहे हैं क्योंकि वह आपके घर के मेंबर हैं। लेकिन यही अगर आप इसको अपने धनार्जन का रास्ता बना लेंगे, ठीक है, या ये चाहेंगे कि हम, मैं चाहूँगी मान लीजिए कि एज ए नर्स मैं हॉस्पिटल में सर्व करूँ या हॉस्पिटल जा कर के या किसी के घर जा कर के मैं उनकी देखभाल करूँ, जो वृद्ध रहते हैं, जो उठ नहीं सकते, अपने से खा नहीं सकते, उनको मैं सर्विस दूँ, लेकिन बदले में क्या लूँ, उनसे मैं धन लूँ। तो ये एक्टिविटी या ये क्रिया क्या होगी, एक आर्थिक क्रिया हो जाएगी। तो जैसे कि दूसरा आधार कह रहा है कि जो क्रिया का धन से प्रत्यक्ष संबंध है, जब मैं वो सर्विस अपने घर वालों को दूंगी एज ए नर्स, तो क्या मैं उससे धन लूँगी? नहीं, मैं, क्योंकि वो मेरे परिवार वाले हैं, वहाँ मेरी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इसलिए मैं वहाँ बिना धन लिए, बिना आर्थिक क्रिया किए वो एक्टिविटी परफॉर्म करूँगी या अपने घर वालों की सेवा करूँगी। लेकिन यदि मैं उसको धन प्राप्त करने के उद्देश्य से दूसरों की सहायता करती हूँ या हॉस्पिटल में जाकर के सर्विस देती हूँ या किसी के घर में जाकर के किसी वृद्ध की सेवा करती हूँ या कोई बीमार व्यक्ति की सेवा करती हूँ, तो इस स्थिति में क्या होगा, मेरा जो प्रयोजन होगा या जो उद्देश्य होगा वो बदल जाएगा और वो प्रत्यक्ष रूप से आर्थिक एक्टिविटी या आर्थिक क्रिया के अंतर्गत या आर्थिक श्रेणी में आ जाएगा। ठीक है, हम अगले आधार की ओर बढ़ते हैं जो कहता है क्रिया की वैधानिकता यानी लीगैलिटी ऑफ द एक्टिविटी. चाहे आर्थिक हो या अनार्थिक हो, कोई भी क्रिया जो होनी चाहिए वैधानिक रूप से सही होनी चाहिए, कोई भी इलीगल चीज़ इसमें इंक्लूड नहीं होनी चाहिए या कोई भी अवैधानिक चीज़ें इसमें संलग्न नहीं होनी चाहिए। जैसे कि अवैधानिक चीज़ें क्या-क्या हो सकती हैं, जमाखोरी, कालाबाजारी, ये सब चीज़ें जो होती हैं, घूसखोरी, ये सब चीज़ें जो होती हैं अवैधानिक चीज़ें होती हैं, उनको जो है इन श्रेणियों में नहीं लाना चाहिए। तो ये जो होता है वो है इसका तीसरा आधार। तो बच्चों इस तरीके से हमने क्या समझा कि व्यवसाय कैसे शुरू हुआ, व्यवसाय का अर्थ क्या है, जो मानवीय क्रियाएं होती हैं वो किन दो कॉन्सेप्ट पर काम करती हैं और ये जो क्रियाएं होती हैं इन क्रियाओं को आर्थिक या अनार्थिक श्रेणी में रखने का आधार क्या है। आइए अब हम मानवीय क्रियाओं को जो बोर्ड पे आप क्लासिफिकेशन देख रहे हैं या वर्गीकरण देख रहे हैं उस आधार पर समझते हैं। स्क्रीन पर देख रहे हैं जैसे कि हमने आर्थिक और अनार्थिक क्रिया समझी। अब यहाँ पर जो मानवीय क्रियाओं का जो हमने दो प्रकार से वर्गीकृत किया था, अब इन दो वर्गीकरण को हम और अच्छे से डिटेल में समझेंगे, जो कि वर्गीकरण या क्लासिफिकेशन आप स्क्रीन पर देख रहे हैं उससे। देखिए आर्थिक क्रियाओं में आप देखते हैं कि ये तीन भागों में वर्गीकृत है। देखिए व्यवसाय, पेशा और रोजगार। ठीक है, व्यवसाय को इंग्लिश में हम क्या कहते हैं? व्यवसाय को इंग्लिश में हम कहते हैं बिजनेस। पेशा क्या होता है? प्रोफेशन। और रोजगार यानी एम्प्लॉयमेंट। अब हम इन तीनों को एक एक करके समझते हैं कि ये होता क्या है। देखिए बच्चों, व्यवसाय क्या होता है? व्यवसाय में क्रय विक्रय, लेन देन करना, इसके अलावा किस तरीके से प्रॉफिट कमाना या लाभार्जन करना, ये सारी चीज़ें इंक्लूड होती हैं। तो अगर हम व्यवसाय में उदाहरण देखें तो उद्योग जगत आता है हमारा, ठीक है, क्रय विक्रय जैसी एक्टिविटी आती है, बीमा आता है, यातायात आता है और संग्रहण आता है, विज्ञापन, ये सारी जितनी क्रियाएं हैं वो सारी इसमें क्या होती हैं, इंक्लूड होती हैं या संलग्न होती हैं। आर्थिक क्रिया का दूसरा वर्गीकरण देखें, पेशा यानी प्रोफेशन देखें तो देखिए बच्चों ये पूरी तरह अलग होता है। इसमें क्या होता है कि कोई इंडिविजुअल या कोई व्यक्ति, विशेष व्यक्ति अपनी अध्ययन के माध्यम से या विशेष योग्यता के माध्यम से एक प्रोफेशन, एक पेशा को धारण करता है और वो उसी पेशे में प्रैक्टिस करता है। प्रैक्टिस करता है मतलब उसी पेशे पर काम करता है, उसे हम इंग्लिश में प्रैक्टिस कहते हैं। जैसे कि आप डॉक्टर्स को देख लीजिए, वकालत करने वाले वकीलों को देख लीजिए, इसके अलावा आप चार्टर्ड अकाउंटेंट्स को देख लीजिए। तो ये सारे जो पेशाधारी हैं वो अपने पेशे को क्या करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं।
इसके बाद हम तीसरे उस पे आते हैं जिसे रोजगार कहते हैं, एम्प्लॉयमेंट। इसमें क्या होता है? इसमें जो व्यक्ति काम करते हैं उनको उनके कार्य के अनुरूप क्या मिलता है? धन प्राप्त होता है, जो कि जब वो काम पे जाते हैं उसके पहले ही डिसाइडेड होता है। तो उनको क्या मिलता है? उसके काम, उनके काम के हिसाब से धन मिलता है। इसमें आप कई लोगों को इंक्लूड कर सकते हैं, जैसे लेबर्स भी होते हैं, प्रबंधक भी होते हैं, पर्यवेक्षक भी होते हैं, श्रमिक, सारे लोग इसके अंदर इंक्लूडेड होते हैं या संलग्न आते हैं। अब हम अनार्थिक क्रियाओं को देखते हैं जो कि दूसरे पक्ष में है। अनार्थिक क्रियाएं वे सभी क्रियाएं होती हैं जो कि बिना अर्थ प्राप्ति के उद्देश्य से कार्य करती। जैसे कि मैंने आपको बताया, धर्म का प्रचार, देश की सेवा, देश प्रेम, इन सभी मैटर्स पे या इन सभी टॉपिक पे जो कार्य किए जाते हैं, इन सभी मुद्दों पर जो कार्य लोग करते हैं, वो कार्य सभी अनार्थिक क्रियाओं के अंतर्गत आते हैं। तो बच्चों, इस तरीके से आपने क्या समझा कि आर्थिक क्रियाएं और अनार्थिक क्रियाएं क्या हैं। आर्थिक और अनार्थिक क्रियाओं को जानने के बाद आइए उनके बीच में कुछ अंतर को जानते हैं।
आर्थिक एवं अनार्थिक क्रियाओं में अंतर, Difference between economic and non economic activities. अंतर का आधार पहला हम लेते हैं अर्थ। अर्थ में आर्थिक क्रियाओं के अर्थ को देखते हैं। धन कमाने या जीविकोपार्जन के लिए की जाने वाली मानवीय क्रियाएं आर्थिक क्रियाएं कहलाती हैं। उसी तरह अगर हम अनार्थिक क्रियाओं का अर्थ देखें तो प्रेम, सहानुभूति, भावनाओं में देशभक्ति आदि से प्रेरित क्रियाएं अनार्थिक क्रियाएं कहलाती हैं। दूसरा अंतर का आधार संबंध लेते हैं तो आर्थिक क्रियाएं धन की प्राप्ति से संबंधित हैं और अनार्थिक क्रियाएं धन की प्राप्ति से नहीं होती हैं संबंधित। तीसरा अंतर का आधार उद्देश्य लेते हैं तो आर्थिक क्रियाओं का उद्देश्य धन कमाकर जीविका चलाने से होता है और अनार्थिक क्रियाओं का उद्देश्य जीविका के लिए धन कमाने से नहीं होता। चौथा अंतर का आधार मापदंड लेते हैं तो आर्थिक क्रियाओं में जो मापदंड है वो मुद्रा है और अनार्थिक क्रियाओं में जो मापदंड है वो मुद्रा नहीं है। पांचवा अंतर का आधार प्रेरणा स्रोत लेते हैं तो आर्थिक क्रियाओं में अगर हम देखें तो आर्थिक क्रियाओं का प्रेरणा स्रोत आवश्यकताओं की संतुष्टि होती है और अनार्थिक क्रियाओं का प्रेरणा स्रोत भावनाओं से संबंधित होता है। इसी प्रकार हम छठवें अंतर का आधार लेते हैं क्रियाओं के प्रकार। आर्थिक क्रियाओं में देखते हैं व्यवसाय, पेशा एवं रोजगार आर्थिक क्रियाओं के विभिन्न प्रकार हैं और अनार्थिक क्रियाओं में देखें तो अनार्थिक क्रियाओं का केवल एक ही स्वरूप होता है।
सातवां अंतर का आधार उदाहरण लेते हैं तो आर्थिक क्रियाएँ देखेंगे तो डॉक्टर, वकील, अध्यापक, ये सभी आर्थिक क्रियाओं के अंतर्गत आते हैं। और अनार्थिक क्रियाओं में अगर हम उदाहरण देखें तो डॉक्टर द्वारा गरीब मरीज़ का बिना शुल्क का इलाज करना, अध्यापक द्वारा अपने पुत्र को पढ़ाना, ये सारे जितने भी उदाहरण हैं वह अनार्थिक क्रियाओं के अंतर्गत आते हैं। तो बच्चों, ये थी आर्थिक एवं अनार्थिक क्रियाओं में अंतर।
आइए अब हम चलते हैं कि व्यवसाय क्या है उसको समझते हैं, ये व्यवसाय का क्या अर्थ है। जैसे कि शब्द दिख रहा है व्यवसाय, इसे जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं BUSINESS. जो व्यवसाय है वो BUSINESS से ही प्राप्त हुआ है। अब BUSINESS या व्यवसाय को अगर हम समझें तो इसे हम कह सकते हैं व्यस्त रहना, ठीक है। और सामान्य भाषा में अगर व्यवसाय को परिभाषित करें तो कहा जा सकता है जब किसी वस्तु का लेन देन या क्रय विक्रय होता है तो वहाँ पे व्यवसाय होता है। लेकिन ये सामान्य भाषा में या इसका शॉर्ट कॉन्सेप्ट है ये। अगर हम इसको विस्तृत रूप में समझें या इसका वृहद रूप देखें तो व्यवसाय कहाँ से स्टार्ट होता है? जब किसी उत्पाद का प्रोडक्शन स्टार्ट होता है, यानी उस उत्पाद को उत्पादित किया जाता है, वहाँ से स्टार्ट होता है व्यवसाय। और कहाँ जाकर ख़त्म होता है? जब वह उत्पाद जो है उन वस्तुओं को उनकी मांग करने वाले उपभोक्ताओं तक पहुंचाया जाएगा, तब व्यवसाय को हम प्रॉपरली परिभाषित कर सकते हैं। देखिए, इस में बहुत सारी चीज़ें हम इंक्लूड करते हैं। जब मैं ये कह रही हूँ कि वस्तुओं के उत्पादन से लेकर के उसको उपभोक्ता तक पहुँचाना पूरा व्यवसाय है, लेकिन इसमें कई चीज़ें आती हैं। देखिए, जैसे कि हम उत्पादन करने के समय क्या करते हैं, रॉ मटेरियल यानी कच्चा माल परचेज करते हैं, वो चीज़ें भी इंक्लूड होंगी, ठीक है। अब वो कच्चा माल या बना हुआ प्रोडक्ट उपभोक्ताओं तक कैसे पहुंचेगा, उसमें ट्रांसपोर्टेशन यानी परिवहन जैसी चीज़ें भी उपयोग में आती हैं। अब इसके लिए संदेश वाहक भी लग, लगेगा कि भाई संदेश पहुंचाना है। आजकल की जैसे कि मोबाइल एक बहुत अच्छी सुविधा हो गई है कि यहाँ से ट्रक लोड होके निकला और जो डेस्टिनेशन है यहाँ या जहाँ तक उसको पहुँचना है वहाँ पे सीधा क्या होता है, फ़ोन कर दिया जाता है कि भाई ट्रक लोड होकर के यहाँ से इतना टन प्रोडक्ट जो है निकल चुका है, आप वहाँ पर रिसीव कर लीजिएगा या इस ट्रक को आप वहाँ पे गिनती कर लीजिएगा या अपना संतुष्टि कर लीजिएगा कि ये जो ट्रक यहाँ से निकला है, जो माल यहाँ से निकला है वो माल आप तक पहुँचा कि नहीं। इसके लिए देखिए बहुत सारे संदेश वाहन भी यूज़ होते हैं। थ्रू आप देख सकते हैं टेलीफोनिक कन्वर्सेशन यानी जो मोबाइल से हम बात करते हैं। कई बड़ी कंपनियां जो होती हैं मेल करती हैं, फैक्स करती हैं या शॉर्ट मैसेजेस करती हैं। तो इन सब संदेश वाहन का यूज़ करके, संदेश वाहनों का उपयोग में लाकर क्या किया जाता है, हम व्यवसाय को बढ़ावा देते हैं। इसके अलावा अगर हम देखें बीमा कंपनियां भी इसमें बहुत इन्वॉल्व होती हैं। किस तरीके से जब प्रोडक्ट निकलता है तो उनका बीमा किया जाता है कि अगर कोई क्षतिग्रस्त होता है तो बीमा कंपनियाँ क्या करेंगी, कोई ट्रक क्षतिग्रस्त होता है तो बीमा कंपनियाँ उसको अफोर्ड करेंगी। मान लीजिए अगर ट्रक परचेज़ किया किसी कंपनी में, ठीक है, अब ट्रक परचेज़ करने समय आप जैसे व्हीकल खरीदते हैं, टू व्हीलर्स भी खरीदते हैं, आपने देखा होगा, ठीक है, तो आप अपने लिए स्कूटर भी खरीद रहे हैं तो आप उसका इंश्योरेंस कराते हैं ना, बीमा कराते हैं। उसी तरीके से व्यवसाय में भी हर चीज़ का बीमा होता है ताकि अगर कोई नुकसान होता है तो उसकी नुकसान की भरपाई हो सके, और इन केस नुकसान नहीं होता है तो बीमा कंपनियाँ क्या करती हैं, उससे अपना लाभ अर्जन करती हैं। मतलब इसमें भी बीमा कंपनी अपने सर्विस दे रही हैं और एक तरीके से वो भी अपना व्यवसाय चला रही हैं। तो इसमें और चीज़ें इंक्लूडेड होती हैं, जैसे भंडारण, जिसे हम इंग्लिश में वेयर हाउसिंग कहते हैं, बैंकिंग की सुविधाएँ जिसमें पेमेंट ट्रांसफ़र होता है। आप लोग देखते देखते हैं आजकल ऑनलाइन बैंकिंग का ज़माना हो गया है, कोई भी नहीं चाहता कि घंटों बैंकों में जाकर के लोग लाइन लगे और उसके बाद ट्रांजैक्शंस करें। ट्रांजैक्शंस करें मतलब या तो पैसे डालना या पैसे निकालना, इतना समय किसी के पास नहीं है कि घंटों लाइन में लग के इतना कोई कार्य करे। तो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन की हेल्प से इस तरह की बैंकिंग सुविधाओं का आजकल जो है सुविधाओं को बैंकिंग बैंक्स उपलब्ध करा रही हैं और हम जैसे कस्टमर्स जो है इन बैंकिंग सुविधाओं का आनंद ले रहे हैं। तो एक व्यवसाय में जो है इतनी सारी चीज़ें इंक्लूडेड हैं जो कि मैंने आपको बताई। अब जो स्क्रीन पर आप व्यवसाय का एक चार्ट देख रहे हैं, इसमें आप देखते हैं कि व्यवसाय को दो भाग में बांटा गया है, एक वाणिज्य यानी कॉमर्स के भाग में और दूसरा बांटा है उद्योग यानी इंडस्ट्री के रूप में। अगर हम वाणिज्य को लेकर आगे समझते हैं और बढ़ते हैं तो देखते हैं कि वाणिज्य को दो भागों में बांटते हैं, एक व्यापार और एक व्यापार में सहायक। व्यापार में सहायक मैंने बताया आपको कौन कौन से, जैसे ट्रांसपोर्टेशन, संदेश वाहन, बीमा कंपनियां, वेयर हाउसिंग और बैंकिंग सेक्टर्स, ये सब किस में आएंगे? व्यापार के में सहायक होने वाले में आएंगे, ठीक है। और व्यापार में जो बिजनेस चालू किया है, मान लीजिए किसी ने चालू किया है स्टील का बिजनेस चालू किया, तो वो उनका अपना व्यापार है, ठीक है। अब हम अगर व्यापार का वर्गीकरण करें तो व्यापार के वर्गीकरण के हम देखते हैं कि इसको दो भागों में बांटते हैं, आंतरिक व्यापार या आंतरिक या देशी व्यापार और दूसरा होता है बाह्य या विदेशी व्यापार, ठीक है। अब आंतरिक या देशी व्यापार को हम समझें तो इसको भी दो भागों में बांटते हैं, कैसे? थोक व्यापार और फुटकर व्यापार, ठीक। और बाह्य या विदेशी व्यापार को जैसे मैंने आपको बताया था किस तरीके से बिजनेस होता है, चीज़ों को आयात किया जाता है, चीज़ों का निर्यात किया जाता है, उसका पुनर्निर्यात किया जाता है, मतलब इंपोर्ट एक्सपोर्ट री एक्सपोर्ट किया जाता है। अब जैसे कि आप थोक व्यापार को समझें कि आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि थोक व्यापार क्या होता है कि मान लीजिए एक किराने वाले या परचून की दुकान में लोग क्या करते हैं, जो व्यापारी रहते हैं, थोक में बहुत सारी चीज़ें, मान लीजिए उन्होंने शक्कर ली तो कई किलो शक्कर इकट्ठा ले आते हैं वो लोग, ठीक है। या आप कपड़े कपड़े व्यापारी की बात करें तो वो क्या करता है, वैरायटी में बहुत सारा स्टॉक मेंटेन करता है। अब वो अपनी दुकान में उतना ही स्टॉक रखता है जितना क्लियर हो सके, बाकी कहाँ रहता है, उसके स्टोरेज में रहता है, ठीक है। तो इस तरीके से थोक व्यापार को आप समझ सकते हैं। और फुटकर व्यापार को क्या समझ सकते हैं? थोक व्यापारी क्या होंगे, जो थोक में व्यापार करेंगे, बहुत सारा सामान बेचेंगे छोटे फुटकर व्यापारियों को, तो वो थोक व्यापारी हुए। और फुटकर व्यापारी कौन से लोग होते हैं? वो व्यापारी होते हैं जो नुक्कड़ में, गली मोहल्लों में या छोटी-छोटी दुकानों में ऐसे शॉप्स डाल के बैठ बैठते हैं। जैसे आप गए दुकान, ठीक है, और बोले कि मुझे एक कोलगेट पेस्ट दे दीजिए या क्लोज़अप दे दीजिए या एक किलो शक्कर दे दीजिए। तो ये जो व्यापारी होते हैं ये फुटकर व्यापार करते हैं, मतलब थोड़ी-थोड़ी मात्रा में वस्तुओं का क्रय विक्रय करते हैं। अब हम बात करते हैं बाह्य या विदेश व्यापार की। उसमें मैंने जैसे आपको बताया वस्तुओं का आयात, निर्यात, पुनर्निर्यात। जैसे कि आप जानते हैं कि अभी हमारे देश में क्या हो रहा है कि विदेशों से वैक्सीन मंगाई जा रही हैं, ठीक है। तो इसको क्या करना है, आयात कहना कहते हैं। इसके पहले क्या हुआ था कुछ समय पहले कि वैक्सीन्स के लिए जो रॉ मटेरियल चाहिए था या ऑलरेडी अवेलेबल वैक्सीन्स थी या मेडिसिन्स थी जो मलेरिया में यूज़ करते थे, उसको हमारे देश की गवर्नमेंट ने क्या किया था, निर्यात किया था, है ना। यूएस को अगर आप ध्यान से आपने न्यूज़ देखी होगी तो, तो ये निर्यात वाला पार्ट था। इसके अलावा भी आप अगर आयात निर्यात को समझें तो हमारा जो देश है वो कृषि की वजह से एक सोने की चिड़िया की तरह अभी भी कार्य करता है, क्योंकि कृषि जो है हमारे देश का एक मुख्य भाग है। यहाँ पर जो अनाज का उत्पादन होता है, ऐसे कई अनाज हैं या ऐसी कई चीज़ें हैं जिनका उत्पादन होता है जो कि विदेशों में नहीं होता। तो यहाँ से विदेशी लोग या विदेश की सरकार क्या करती है, हमारे देश से वो चीज़ क्या कराती हैं, आयात कराती हैं। और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हम क्या करते हैं, निर्यात करते हैं, जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स, ठीक है। इसके अलावा भी कई चीज़ें हैं, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स को मैं प्रायोरिटी में बता रही हूँ कि इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स जब मोबाइल वगैरह बनाते हैं तो उनके जो छोटे-छोटे टेक्निकल चीज़ें होती हैं या छोटे-छोटे चिप्स होते हैं, वो इन केस अगर हमारे देश में नहीं बनते, दूसरे देश में बनते हैं, तो उनको क्या किया जाता है, निर्यात किया जाता है। और पुनर्निर्यात की बात उसी तरीके से होती है। तो बच्चों इस तरीके से आपने क्या देखा कि व्यवसाय क्या होता है, उसकी मीनिंग समझी और व्यवसाय को इस चार्ट के माध्यम से जाना। आइए अब हम कुछ परिभाषाओं के माध्यम से व्यवसाय को अच्छी तरीके से जानते हैं। कुछ विद्वानों ने जो है व्यवसाय के जो परिभाषाएं हमें प्राप्त हुई हैं उनको वर्गीकृत कर दिया है। आइए उनको उनके वर्गीकरण के हिसाब से समझते हैं कि किस वर्गीकरण में कौन सी परिभाषा आती है और उनकी थोड़ी समालोचना भी देखते हैं।
पहले हम वर्गीकरण देखेंगे, वो है संकुचित अर्थ वाली परिभाषा। इसमें पहली परिभाषा सर मैकनॉटन ने दी है। उस, उनके अनुसार व्यवसाय शब्द से आशय पारस्परिक हित के लिए वस्तुओं, द्रव्य तथा सेवाओं के विनिमय से है। इस परिभाषा में आप देखते हैं कि हितों की बात की गई है, पारस्परिक हित मतलब खुद के अलावा भी दूसरे के भी हितों की बात की गई है, परंतु यहाँ पे जो एक चीज़ नहीं बताई गई है वो है आर्थिक उत्पादन, मतलब किस तरीके से फंड को जनरेट किया जाएगा या इकोनॉमी को बढ़ाया जाएगा, इस तरीके की यहाँ पे कोई बात नहीं की गई कि किस तरीके से आर्थिक उत्पादन किया जाएगा या लाभार्जन किया जाएगा। तो इस परिभाषा में इस चीज़ की कमी पाई जाती है। हम दूसरी परिभाषा देखते हैं संकुचित अर्थ वाली परिभाषा के अंतर्गत ही, जो कि हैने सर ने दी है, सर एल एच हैने ने। उनके अनुसार व्यवसाय से आशय उन मानवीय क्रियाओं से है जो वस्तुओं के क्रय विक्रय द्वारा धन उत्पादन अथवा धन प्राप्ति के लिए किया जाता है। ये परिभाषा अपने आप में स्पष्ट नज़र आती है और संपूर्ण नज़र आती है, लेकिन इसमें क्या कमी है अगर आप देखें तो इसमें बात हो रही है केवल वस्तुओं की, वस्तुओं के क्रय विक्रय द्वारा धन उत्पादन। लेकिन व्यवसाय क्या है बच्चों, अगर हम इसकी समालोचना करें तो व्यवसाय में केवल वस्तुओं का क्रय विक्रय नहीं होता है, इसके अलावा सर्विसेज यानी सेवाओं का भी क्रय विक्रय होता है। तो यह संपूर्ण होते हुए भी थोड़ी सी असंपूर्ण है। आइए हम अब व्यवसाय की परिभाषा को विस्तृत अर्थ वाली परिभाषाओं के अंतर्गत देखते हैं। सर एस सी हूपर के अनुसार व्यवसाय से आशय वाणिज्य एवं उद्योग के संपूर्ण जटिल क्षेत्र, आधारभूत उद्योगों और प्राविधिक एवं निर्माणी उद्योगों तथा सहायक सेवाओं के वृहत जाल वितरण, बैंकिंग, बीमा, यातायात आदि से है, जो जोखिमपूर्ण व्यावसायिक जगत की सहायता से करते हैं तथा उसमें अंतर्व्याप्त होते हैं। देखिए, ये जो है सर हूपर की परिभाषा जो है वो क्या है, जो हम पुराने ज़माने में जो ओल्ड कॉन्सेप्ट था उस बेसिस पे सही है, लेकिन ये जो परिभाषा है वो आधुनिक दृष्टि से अपूर्ण लगती है। ठीक है, अब हम नेक्स्ट हार्ट सर ने दी है परिभाषा, उसकी ओर बढ़ते हैं। सर हार्ट ने कहा है व्यवसाय का अर्थ सामाजिक रूप से गठित उस विनिमय प्रणाली से है जो वस्तुओं एवं सेवाओं का उत्पादन एवं वितरण करते हैं। अब इसमें वस्तुओं एवं सेवाओं दोनों की बात हो गई, लेकिन एक बात छूट गई, वो है क्या कि जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो बात इसमें छूट गई। ठीक है, सामाजिक उत्तरदायित्व, हम समालोचना अगर करते हैं तो इसमें किस चीज़ की कमी हो गई, सामाजिक उत्तरदायित्व की भावना की कमी हो गई। तो इस तरीके से हमने दो प्रकार की परिभाषाओं को देखा, जिसमें हमने चार परिभाषाएं जानी और उनकी समालोचना की। आइए अब हम अगली परिभाषा की तरफ चलते हैं जो कि आधुनिक परिभाषा के अंतर्गत आती है, जो कि दी गई है। सर उर्विक के अनुसार व्यवसाय एक ऐसा उपक्रम है जो समुदाय के सदस्यों की आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु वस्तुओं एवं सेवाओं को बनाता है, वितरित करता है अथवा उपलब्ध कराता है। अब इसमें देखिए, आप जैसे कि देख रहे हैं इस परिभाषा में, इसमें स्पष्ट लिखा गया है कि समुदाय के सदस्यों की आवश्यकता की पूर्ति हेतु वस्तुएं एवं सेवाओं को बनाता है, वितरित करता है अथवा उपलब्ध कराता है। ठीक है, लेकिन एक बिजनेस या व्यवसाय का एक कॉन्सेप्ट और भी है। सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी हो गया, लाभार्जन हो गया, आर्थिक उत्पादन हो गया। उसके अलावा क्या चीज़ है कि मार्केट में इनोवेशन लाना, यानी बाज़ार में नई नई चीज़ें उपलब्ध कराना, जो कि इस आधुनिक परिभाषा में भी कमी दिख रही है। हालांकि ये परिभाषा अपने आप में संपूर्ण चीज़ें, चीज़ों को संगठित करके रख रही है, लेकिन इस परिभाषा में भी एक चीज़ की कमी है, वो है कि नवीनता की। कि बिजनेस का रूल ही है कि मार्केट में वही व्यापारी सस्टेन करेगा या वही व्यापारी लॉन्ग टर्म बेसिस पे कार्य करेगा जो अपने कार्य में हमेशा नवीनता लाएगा। आइए हम अगले परिभाषा की ओर चलते हैं जो कि इस प्रकार है। सर बेयार्ड ओहिलर के अनुसार व्यवसाय एवं व्यवसाय एक ऐसी संस्था है जो कि निजी लाभ के प्रेरणा के अंतर्गत समय की वस्तुओं एवं सेवाओं को उपलब्ध कराने के दृष्टिकोण से संगठित एवं परिचालित की जाती है। ठीक है, अब यहाँ पे निजी शब्द यूज में आया है, तो केवल निजी लाभ ही नहीं होता है, बल्कि क्या होता है, आजकल सरकार भी क्या कर रही है, व्यवसाय कर रही है और क्या कर रही है, उससे धनार्जन कर रही है, साथ-साथ क्या कर रही है, उससे अपनी जो सामाजिक उत्तरदायित्व है उनको पूरा कर रही है। तो बच्चों, इस तरीके से हमने विभिन्न परिभाषाओं को देखा, उनको समझा और उनकी समालोचना की।